Good evening friends, Siddhant Panwar welcomes you to his YouTube channel. आज जो अपन बात करेंगे, जो टॉपिक रहेगा अपना वो रहेगा, कुछ वर्ड्स मैंने यहाँ पे लिए हैं। बेसिकली एट वर्ड्स के बारे में अपन बात करेंगे। जो नंबर ऑफ वर्ड्स हैं अपने वो हैं एट, जिनमें हम क्या बात करेंगे, कुछ वर्ड्स हैं, सर्टन वर्ड हैं और उनको हम क्या देखने वाले हैं कि किस टाइप से अपन उनको personality traits बोलेंगे। जो भी वर्ड्स मैं यहाँ पे लूँगा, जैसे एडवेंचरस है, जनरस है, हिलेरियस है, प्रोएक्टिव है, ठीक है। तो ये जो सारे वर्ड्स हैं इनका हिंदी मीनिंग देखेंगे अपन और सेंटेंस में इनको किस तरीके से अपन यूज करने वाले हैं वो भी हम देखने वाले हैं, ठीक है। <clears throat> तो देखिए, कल मैंने कोई वीडियो अपलोड नहीं किया था, उसका रीज़न था, रीज़न ये था कि व्यूज़ बहुत कम आ रहे हैं। जो भी वीडियोस मैं बनाता हूँ कोई भी वीडियो पे शानदार रेस्पॉन्स नहीं मिल रहा है मेरे को, तो मैं थोड़ा सा क्या है कि डिमोटिवेटेड फील कर रहा हूँ। अब आप सभी की ड्यूटी ये बनती है कि आप मेरा साथ दो और वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करो, क्योंकि मैं शेयर करता हूँ तो उससे कोई ज़्यादा फ़ायदा हो नहीं रहा है, ठीक है। तो आप सब भी ट्राई कीजिएगा। चलिए शुरू कर लेते हैं आज का अपना जो टॉपिक है, that is words to describe one's personality. किसी भी एक पर्सन की जो पर्सनालिटी होती है उसको डिस्क्राइब करने वाले, उसके बारे में बताने वाले जो वाले जो वर्ड्स हैं, that is first अपना देखेंगे एडवेंचरस। It means जब आप कभी भी कोई ऐसा काम करने वाले हो जो कि अपने नेचर के अकॉर्डिंग साहसी होता है या फिर कोई शानदार वर्क है और उसकी कोशिश करने वाला, ठीक है, तो जो पर्सन है उसे हम क्या बोलेंगे, एडवेंचरस पर्सन है ये। दैट <clears throat> कैसे बोलेंगे अपन कि ये जो व्यक्ति है ये साहसी है, इसने इतना ट्राई करा है, इतना एफर्ट डाला है किसी भी पर्टिकुलर काम के बारे में। एग्जाम्पल आप देखेंगे, you have to be adventurous to try sky diving. अब आपको पता ही है कि जो स्काई डाइविंग होती है वो काम करना हर एक के बस की बात तो है नहीं, ठीक है। इसीलिए जो पर्सन इस काम को क्या करता है, एग्जीक्यूट करता है, वो अपने आप में एक एडवेंचरस टाइप का पर्सन कहलाता है, ठीक है। इसी तरीके से आप इस वाले वर्ड को यूज करते हुए अपने मन से भी कुछ सेंटेंसेस फ्रेम कर सकते हैं। क्लियर है यहाँ तक? ओके, नेक्स्ट वर्ड पे चलते हैं अपन, that is generous. Generous जो वर्ड है वो अपने आप में एक हिंदी मीनिंग लेके आता है, क्या, उदार या बड़े दिल वाला। साफ शब्दों में अगर मैं बताऊं इसको, अगर कोई पर्सन ऐसा होता है कि वो किसी भी काम को जब करता है या उसके सामने कोई भी सिचुएशन आए <clears throat> तो वो क्या करता है, अपना जो मन है वो उसका दयालु बड़ा होता है, बड़ा बड़ा दयालु मन होता है, और वो क्या करता है, आने वाले हर एक पर्सन की हेल्प करता है। जो भी उसके सामने से आएगा उसकी हेल्प करने वाला होगा। ठीक है, इसका एग्जाम्पल में अपन यूज करके देखते हैं। That is she is always been generous towards poor people. अब एक गर्ल है जो कि हमेशा से रही है, क्या उदार रही है, यानी कि बड़े दिल वाली रही है, उसका जो मन है वो गरीबों के लिए कुछ स्पेशल जगह रखता है। ठीक है, I hope ये आपको समझ में आ गया होगा। तीसरा देखेंगे वर्ड, थर्ड वन अपना जो है हिलेरियस। हिलेरियस का हिंदी मीनिंग आप देखेंगे that is मजाकिया। अब कुछ पर्सन्स होते हैं जो हर एक सिचुएशन में मजाक बना लेते हैं। It means वैसा मजाक नहीं, वो मॉक टेस्ट वाला मजाक नहीं, ये मजाक की मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ कि वो अपनी कॉमेडी की जो personality ट्रेट है उससे लोगों का इतना शानदार एंटरटेन करते हैं कि वो लोगों के दिलों पे छा जाते हैं। That is example देखेंगे अपन, Govinda Sanjay Dutt combination in Bollywood movie is simply hilarious. आपने एक मूवी देखी होगी that is एक और एक ग्यारह। इसके अलावा एक दो मूवीज और हैं संजय दत्त और गोविंदा की। अब वो दोनों मिलकर के जब कोई भी मूवी बनाते हैं तो वो जो मूवी है, बॉलीवुड की जो मूवी है, वो अपने आप में एक शानदार कॉमेडी मूवी है और उसे अपन हिलेरियस मूवी का नाम दे देते हैं। क्लियर है यहाँ तक? चलिए, आपको समझ में आ रहा है, मुझे इतना रेस्पॉन्स अच्छा लग रहा है आप सभी का। नंबर फोर जो वर्ड है that is proactive. अब इस सेंटेंस को लंबे समय तक याद रखने के लिए आपको पता है कि इसमें एक वर्ड जुड़ा हुआ है प्रो के बाद में एक्टिव। तो एक्टिव आपको क्या कहता है, जब आप किसी काम में सक्रिय रहते हैं या फिर आप किसी भी पर्सन के सामने से खुद जा करके उनकी क्या करते हैं, हेल्प करते हैं, that is proactive. Example देखिए, every politician has to be proactive to solve common issues. अब जो भी अपने पॉलिटिशियन होते हैं, राजनेता होते हैं, जो नेता वगैरह होते हैं, उनको थोड़ा सा अपने जो पीपल है, जो अपनी क्राउड है, जो अपनी जनता है, जो पब्लिक है, उन सभी की हेल्प करनी चाहिए। और उनके जो कॉमन इश्यूज होते हैं, जैसे सैनिटेशन की प्रॉब्लम्स होती हैं, वाटर की प्रॉब्लम्स होती हैं, या अदर कोई भी प्रॉब्लम होती है, वो उन सबको क्या करना चाहिए, उन सबको पॉलिटिशियंस को उसको दूर करने का ट्राई करना चाहिए। तो जो अपने पॉलिटिशियंस हैं उनको प्रोएक्टिव होना चाहिए। यहाँ तक बात क्लियर है। चलिए आगे वाले वर्ड पे बात करते हैं। नंबर छः जो वर्ड है अपना है एम्बिशियस।
चूँकि ये जो वर्ड है आपको हिंदी मीनिंग क्या देता है? महत्वाकांक्षी। It means आपकी कुछ जो डिजायर्स होती हैं, जो आपकी विशेष होती हैं, आप उनको लेकर के बड़े महत्वाकांक्षी होते हो। आपका कुछ जो थॉट्स होते हैं, जो विचार होते हैं इस पर्सन के, जो एम्बिशियस पर्सन होता है उसके जो थॉट्स होते हैं वो हर एक पर्सन से डिफरेंट डिफरेंट क्वालिटीज रखते हैं। जैसे मैंने एक एग्जांपल यहाँ पे दिया है, I know you are ambitious but be careful before quitting your job. अब एक पर्सन है, उसको बहुत सारी जॉब्स लगी हुई है। मान लो उसने बहुत सारा हार्डवर्क किया होगा और हार्डवर्क करने के बाद में उसने कोई जॉब हासिल की होगी, लेकिन अब उसे थोड़ा ध्यान जरूर रखना चाहिए कि <clears throat> मुझे अगर अच्छी पोस्ट पे जाना है तो इस वाली जॉब को मैं ना छोड़ूं तब तक जब तक कि उसको वो अच्छी वाली पोस्ट नहीं मिल जाती है। अगला वर्ड देखिए आप, स्ट्रेट फॉरवर्ड। अब एक जो पर्सन है जो स्ट्रेट फॉरवर्ड होता है वो स्पष्ट बोलने वाला पर्सन होता है। It means वह निष्पक्ष होता है, वह किसी के सामने भी ऐसा शो नहीं कराता है कि उसके ऊपर किसी पर्टिकुलर पर्सन का कोई प्रे-, प्रोसेस, क्या बोलते हैं, प्रेशर हो है, ऐसा वो आपको फील बिल्कुल भी नहीं कराएगा। क्लियर है यहाँ तक? तो इसका एक एग्जाम्पल आप देखेंगे, I always like people who speak straight forward. अब कुछ एक पर्सन होते हैं जिनको स्पष्ट बोलने वाला व्यक्ति बहुत अच्छा लगता है। क्यों लगता है? क्योंकि उसके मन में वो कपट वाली भावना, जलने वाली भावना, ईर्ष्या वाली भावना बिल्कुल भी नहीं होती है। क्लियर है यहाँ तक? चलिए लास्ट वाला वर्ड डिस्कस करूँ, उससे पहले मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि जो आप लोग वीडियोस को मेरे को बिल्कुल भी लाइक नहीं कर रहे हो, ना इनको व्यूज, व्यूज आ रहे हैं वीडियोस पे, ना अपने चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए किसी के पास शेयर किया है। हालाँकि मैं रिक्वेस्ट नहीं करूंगा, because जब हम रिक्वेस्ट करते हैं, जो भी यूट्यूबर्स हैं जब रिक्वेस्ट करते हैं तो जो पब्लिक है ना वो हमेशा उसका अपोजिट काम करती है, हमेशा उसका उल्टा काम करती है। अगर मैं रिक्वेस्ट करूंगा तो आप सर पे चढ़ जाते हो। क्लियर है? तो नेक्स्ट वाला वर्ड और देखिए आप, that is sympathetic. It means सहानुभूति रखने वाला पर्सन। अब एक सिचुएशन को इमेजिन करो भाई, तुम्हारे पड़ोस में किसी भी पर्सन की तबीयत थोड़ी खराब हो जाती है और सीरियस वाली खराब हो जाती है, तो आप लोग उसके लिए घर पे जाते हो, पूछते हो हालचाल भाई कैसा है कैसा नहीं है, कितनी दवाइयाँ ली हैं, ट्रीटमेंट चल रहा है कि नहीं चल रहा है। ये सारे जो सिचुएशंस होती हैं, ऐसी जो भावनाएं रखने वाले व्यक्ति होते हैं वो होते हैं सहानुभूति रखने वाला person. It means he is sympathetic person. Clear है? और वो जो दिखाता है सामने वाले पर्सन के लिए वो उसकी क्या होती है, सिंपैथी। क्लियर? तो इसको अपने एक एग्जाम्पल में यूज करते हैं। Instead of being sympathetic he left her crying alone. अब एक लड़का था, उसका जो सेंटेंस मैंने यहाँ पे यूज़ किया है, वो क्या किया है कि उसने किसी पर्टिकुलर लड़की के लिए सिंपैथी ना रखते हुए उसे अकेले छोड़ दिया रोते हुए। अब ये उसका कुछ इशू होगा पर्सनल, हम उसके इंटरफियर तो खैर नहीं करेंगे, लेकिन अपने को सेंटेंस बनाना है कि उसने उसके प्रति जरा भी सहानुभूति नहीं रखी। क्लियर? तो ये जो वर्ड्स थे, किसी भी पर्सन के जो कैरेक्टर होता है, जो उसका नेचर होता है, वो आठ कैटेगरीज में मैंने डिवाइड करा है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगा। अगर आया हो तो अपने अंगूठे को तकलीफ थोड़ी सी दे लो, बस लाइक के बटन को दबा दो और शेयर को आपको तो करना पड़ेगा। क्लियर है यहाँ तक? चलिए बाय।